अस्सलाम वालेकुम Sk Rayan kitchen में आप सभी का वेलकम है। आज हम शेयर करने वाले हैं आपके साथ बहुत ही yummy and tasty and delicious recipe, वो है इमली की चटनी। तो ये ऐसी रेसिपी है कि हर किसी के मुंह में इसका नाम सुनकर पानी आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, मेरे मुंह में भी पानी आ रहा है आपसे बात करते करते और रेसिपी को बनाते बनाते। तो फ्रेंड्स चलिए, बहुत ही इजी है और बहुत ही आसानी से बनने वाली रेसिपी है। तो चलते हैं प्रिपरेशन की तरफ। तो यहाँ पर ले लिया है हमने एक बाउल, इसमें हम ले लेंगे 250 ग्राम इमली। तो इमली को इस तरह से हम अलग-अलग कर लेंगे अच्छे से। इसमें हम डालेंगे हॉट वाटर, यानी कि बहुत ही गर्म पानी, ताकि जो इमली का पल्प है वो अच्छे से हम स्क्वीज़ कर सकें, निकाल सकें उसे। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर हमने इतना पानी लिया है कि इमली अच्छे से उसके अंदर डूब जाए और पानी ऊपर तक रहे। और इस तरह से स्पून की हेल्प से हम उसे दबा दबा कर और अच्छे से डिप कर देंगे। और फ्रेंड, इसे हम आधे घंटे के लिए ढककर सॉफ्ट होने देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, आधा घंटा हो चुका है। अब हमारी इमली जो है वो भी सॉफ्ट हो चुकी है और पानी भी जो है वो ठंडा हो चुका है। तो देखिए इस तरह से हम स्पून की हेल्प से आपको बता रहे हैं कि जो पल्प है वो इस तरह से देखिए इजीली निकल रहा है, देख सकते हैं आप। तो इसे हम हाथ की हेल्प से मसल मसल कर अच्छे से जो इसका पल्प है वो निकालेंगे, जितना भी पल्प निकले पानी के साथ में। तो इतना पल्प निकला है और इतना गूदा निकाल लिया है हमने बाहर। और इस तरह से हम जो बीए होते हैं इसके वो सब रिमूव कर लेंगे। तो सारे बीए हमने रिमूव कर लिए हैं। और जो रेसे होते हैं इमली के इस तरह से वो भी हमने निकाल लिया है इसमें से अच्छे से। और मिक्सी जार के हेल्प से हम इसे ग्राइंड कर लेंगे सभी जो गुदे हैं उनको, और इसमें डाल देंगे एक कप जितना पानी। तो यहाँ पर हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। और एक बड़ा सा बाउल लेकर इसमें छन्नी की हेल्प से जो पहले हमने हाथों से मसल कर पल्प निकाला था उसे पहले छान लेंगे। तो छन्नी में हमने डाल दिया और इसे हम स्पून की हेल्प से अच्छे से हिलाते हुए इसका जो सारा प्योर वाटर है वो बाहर आ जाएगा और जो उसका कचरा है वो छन्नी में रह जाएगा। और मिक्सी जार का जो पल्प है वो भी हम इसमें ले लेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सी जार में से वो सारा पल्प उसका निकाल लेंगे। और इसे भी हम स्पून की हेल्प से अच्छे से मसल मसल कर हिला हिला कर सारा जो पल्प है वो निकाल लेंगे। तो यहाँ पर सारा पल्प निकल चुका है और देखा आपने जो उसका एक्स्ट्रा कचरा है वो भी निकल चुका है। तो यहाँ ले लिया है हमने एक कढ़ाई, इसमें हम ले लेंगे कुकिंग ऑयल दो बड़े चम्मच।
इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून ज़ीरा। तो ज़ीरा तड़क जाने के बाद इसमें हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून एसफोटीडा यानी कि हींग, और हम डाल देंगे इसमें हमारा पल्प। सारा पल्प हमें एक साथ ही इसमें डाल देंगे और स्पून की हेल्प से चम्मच से इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून सफ़ेद नमक, टू टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने यूज़ किया है, आप चाहें तो तीखा लाल मिर्च भी ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे काला नमक एक टीस्पून, इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून सूंठ पाउडर, इसमें हम डालेंगे चार बड़ा चम्मच शक्कर। इससे हमारा जो चटनी का टेस्ट है वो अच्छे से निखर कर बैलेंस होगा, अच्छे से आएगा। इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून सौंफ पाउडर। सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे और अच्छे से हम पकाएंगे इसे। हमें इसे इतना पकाना है कि इसका जो एक लाइट कलर आए। तो फ्रेंड्स, मसाले के बाद अब बारी है गुड़ की। तो इसमें हम इमली से दुगना गुड़ लेंगे। 250 ग्राम हमने इमली ली है तो हम उसका दुगना यानी कि 500 ग्राम्स यानी कि आधा किलो 500 ग्राम हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे, क्योंकि मैं बल्क में बना रही हूँ फ्रेंड्स इमली की चटनी। तो देखिए हमारी चटनी जो है माशाल्लाह से अच्छे से पक चुकी है, शाइन भी आ रहा है और देख सकते हैं आप गाढ़ी भी हो चुकी है। तो देखिए हम स्पून को डीप कर कर बता रहे हैं, इस तरह से हमारी चटनी बनकर रेडी हो गई है और इसे हम ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इमली की चटनी ठंडी होने के बाद और गाढ़ी हो चुकी है। फ्रेंड्स अब हम इसे कांच की बॉटल में स्टोर कर लेंगे। तो देखिए वन मंथ के लिए आप इसे फ्रिज में रखकर इस्तेमाल कर सकते हैं, चाट पापड़ी में हर तरह से डिप के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।